हेलो डोस्तो नमस्तार बहुत बहुत स्वागत है आपका हुमारे यूट्यूब चैनल में तो जर्मनी में जो है विंटर सीजन का होगी है अब स्टार्टिंग और स्नोफॉल पी हो रही है आज तो हम बाहर निकले हैं आज खुनने के लिए तो स्नोफ्लेक्स जो है नो मेरे आ स्टार्ड बहुत जान्यां यह तो आज़के तो यहां चाल रहा है तो पूरी डेकॉरेट हो चुकी है और रात में तो काफी सुंदर माहौल होता है यहां प्र आजकल तो किसी दिक दिखाएंगा आपको और अभी अगर टेमपरेशर की बात करें तो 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 तेमप्रेशर अब हम जा रहे हैं क्रिस्मस मार्केट के अंदर तो आपको दिखाते हैं कैसा है यहां पर क्रिस्मस मार्केट तो यहां से हमने एंट्री ले लिए यहां उना के मार्केट में तो अभी तो ये अच्छा लग रहा है बट उतना जादा अच्छा नीं लग रहा आख करो नाइट्ट ताइम में में जक्ट फुरा डा को जाता होगा था जब ज्ल which अइब सारी यहाँ पर डेकॉरेट किया गया ही, गिफ्स बटेट रखे हैं, चेहां साथ में एचे सेंटावाली कार भी है, यहां पर बच्चे बीजाएं, अपनी पिक्स क्लिक करा रहे हैं, तो बचे काफी ब्यूटिफुल यह लग रहा है, साथ में सारे कई सारे Christmas trees भी लगाए में हैं यहापर कितने सारे presents यहाँ पर रखे हैं साथ में एक गारी है यहाँ पर तो इसमें बैट के भी आप pics वगरा जो है ख्लिक करा सकते हैं तो अभी यह यह market लगना starty हुए है तो अभी ready किया जा रहा है को Christmas के लिए कि यहाँ पर Christmas जो है ना वो एक main festival होता है जोसे हमारे इंडिया में तो होता है इतना से फेस्टिवल होते है और यहाँ पे इन लोगों का एग ही main festival है वो है Christmas तो इसकी जो तहियारी होती है, वो यह 3-4 मंस पहले से करने लग जाते हैं, तो सब्टेम्बर से हम यह सब इनकी जो तहियारी है, देख रहे हैं क्रिस्मस की, और रिस्मस आने में जब कि अभी ना है, इसमें लोग अपने अपने जो इस टॉलस हैं, उसको डैकोरेट करने में लगे हैं डोनों साइड तो इस तरह का यहां पर कुछ माहौल है आजकल काफी बढ़िया लग रहा है ह मार्केट टूर करने में हमें और उमीद है कि आपको पसंदा रहा होगा तो से इस स्नूपाल हो रहा है और हम लोड में चलते हे व्लॉंगिंग कर रहें यह एक्सपीरियंस हमारी एक्दम यह है और साथ में आप लोगों को साथ में शेयर कर रहे हैं तो काफी अच्छा लग रहा है और आए हैं हम यहां स्टोर में कुछ शॉपिंग करने शॉपिंग करने हम पागा और अब ही चोपी केश आमने पालक भी आने लेक्टेए है तो फटा जो एक और जाना पढ़ गया है इसके आप देख सकते हो इसके अप्सक्राण देख सकते हो इसके अच्छा गादर फांड लोगे हैं अब जो है जब हम आये थे उससे ज्यादा स्नोपॉल भी हो रहा है तो कापी मज़ा रहा है में देख के और जो यहां पर समान तखा है ना कारवार उंका जो रूफ है नहां पर पूरा नो जो खटा हो गजिए सीजन का फर्स्ट स्नोपॉल है यहां पर बर्लीन में और तेमप्रेचर अभी मैंने अपने फोन में चेक किया तो दिखा रहा था बन डिग्री सेल्सियस अभी हम फिर उसी मार्केट से होते पर जा रहे है तो अभी जो यह स्टॉल से बने थे ना इनके ओपर पूरी स्नो न को दिखाएंगे कैसे कैसे यहां पर डेकोरेशन हुआ है क्योंकि जब हम आये थे उस टाइम पर लाइट रहा होनी थी यहां पर अब अंधेरा हो गया तो काफी अच्छा लग रहा है तो यह जो स्ट्रक्चर सा बना है इसमें पुरी LED लाइक लगी है और साथ में यहां पर अब अब दिल्किल्की खंटा की नहीं हो रहा है तो मैं फॉस्ट काइम गर रही हूं में स्नौपॉल का एक्सपीडियेंस क्योंकि इंडिया में जो है डारदुन में मेरा घर था तो मसूरी और नैनी ताल अगरतों में गई थी बट गई थी में समर सीजेन में तो विंटर स देखने का चांस नहीं हुला स्नौफॉल अब जर्मनी में स्नौफॉल को देखा है तो काफी अच्छा लग रहा है और मिशी और मेरी पास्ट टाइम ये स्नौफॉल देखने का एक्सपीयेंस है तो काफी हमें मजा आ रहा है तो मिशी कैसा लग रहा है स्नौफॉल में आप आपे हर जिगा पाइन हुआ ही हो रही है क्रिस्मस का डेकोरेशन और फुल क्राउट आपको नज़र आएगा तो उसके वज़े से काफी अच्छा लग रहा है आपे हैपनिंग सा माहॉल है आज के लिए पर अंधेरा जो है फोर थर्टी पे और मुस्ट हो जा रहा है तो अभी जो है फाइक बीम हो आए और पूरा दाकनेश जो हो गई है तो अब हम जा रहे हैं अपने घर की और और आज इस व्लॉग करते हैं हही पर ख़तम कैसा लगा आपको आज का एज व्लॉग ह तो आप हम अपने घर की और जा रहे हैं रास्ते में हैं तो इस एरिया में जितनी वी यह स्ट्रीट में गाड़ी खड़ी होती है न तो उसको आप देख सकते हो पूरी बर्फ की चादर से धग चुकी है यह सारी